Welcome back to the course of class ninth mathematics. आज हम चैप्टर नंबर थ्री की लास्ट एक्सरसाइज यानी थ्री पॉइंट सिक्स को डिस्कस करेंगे और ये इसी चैप्टर की लेक्चर नंबर इलेवन रिकॉर्ड हो रही है। Exercise three point six के टोटल टू क्वेश्चंस हैं और हर एक क्वेश्चन की अप्रॉक्सीमेटली फाइव पार्ट्स है। तो आज के इस लेक्चर में हम क्वेश्चन वन की पार्ट्स में से uh, कुछ पार्ट्स को हल करेंगे और uh, फिर नेक्स्ट लेक्चर में क्वेश्चन टू को देखेंगे, क्योंकि दोनों एक साथ अगर हम करेंगे तो लेक्चर बहुत लेंथी हो जाएगा और ये क्वेश्चन वैसे भी थोड़ा बहुत लेंथी है, तो इसलिए हमने आपकी टाइम सेव करने के लिए इसको पहले से ही आपके सामने हल किया हुआ है और अब हम आपको सिर्फ ब्रीफ करेंगे कि ये हुआ किस तरह है। तो out of five parts in the question number one हम सिर्फ टू को देखेंगे। जो मेरी नज़र में सबसे डिफ़िकल्ट है मैं उसको आपको समझाऊंगा और जो मैं समझता हूँ कि थोड़ा सिंपल है वो मैं आपके लिए एज ए होमवर्क छोड़ूंगा। तो इसमें आता है पार्ट नंबर थ्री। सबसे पहले हमें आ, इसकी स्टेटमेंट देखें तो simplify with the help of logarithm, यानी ये नंबर हमें गिवन है, ये इस तरह की एक फ्रैक्शन है जो यहाँ पर आप देख सकते हैं और इसको हमने सिंप्लीफाई करना है लॉगरिथम के लॉज को यूज़ करते हुए। अब सिंप्लीफाई करने का मतलब ये है कि आपने इसको ऐसे पॉइंट पे लेके आना है कि जहाँ इस नंबर या इस वैल्यू के अंदर ना इसमें कोई मल्टीप्लिकेशन रह जाए, ना उसमें फ्रैक्शन हो, ना उसमें एडिशन, ना सब्ट्रैक्शन, ना कोई एक्सपोनेशन, यानी एक सिंगल नंबर को आपने कन्वर्ट करना है। अब सिंगल नंबर में कन्वर्ट करना है तो ये तो बहुत सिंपल है, हाँ, ऊपर वालों को आपस में मल्टीप्लाई करो, नीचे वाले के ऊपर डिवाइड करो, बात ख़त्म। लेकिन यहाँ पर हम ऐसा नहीं कर सकते, कहते कि लॉगरिथम को यूज़ करते हुए आपने ये करना है। तो इस मकसद के लिए सबसे पहले आपने इसी नंबर को या जो भी वैल्यू है उसको किसी वेरिएबल के अंदर डालना है। कोई भी वेरिएबल आप ले सकते हैं, मैंने यहाँ पे लिखा है कि let t is equal to x, आप एक्स वाई जेड कुछ भी लिख सकते हैं। और अब using the laws of logarithm अगर आपने करना है तो इसके लिए आपको लॉग लिखना पड़ेगा इसी क्वेश्चन के अंदर जो कि हमें गिवन नहीं है। तो इस मकसद के लिए हमने क्या लिखा है कि taking log on both sides, why both sides, you know कि इस तरह हमारी एक्चुअल वैल्यू के ऊपर इसका नेट इफेक्ट नहीं आएगा। अगर आप एक साइड पे करेंगे तो आपका nature of the question change हो जाएगा और ये Mathematics के रूल्स के ख़िलाफ़ है। तो वन साइड ऑफ इक्वलिटी के ऊपर आपने जो भी करना है वो आपने दूसरे साइड ऑफ इक्वलिटी के ऊपर लाजमन करनी है। तो दोनों साइड्स के ऊपर आपने लॉग लिखा। अब लॉज ऑफ लॉगरिथम आप यूज़ कर सकते हैं क्योंकि आपके क्वेश्चन में आप लॉगरिथम आ चुका है। तो लॉज ऑफ लॉगरिथम आपके पास एडिशन है, सब्ट्रैक्शन का ला है, एक्सपोनेशन का ला है, क्वोशेंट ला है, ठीक है। तो इन तमाम लॉज को आप यूज़ करते हुए आप इस नंबर को सिंप्लीफाई करेंगे। तो हम कोशिश करेंगे कि ये जो लॉग आ चुका है अब इस साइड पे, राइट साइड पे या लेफ्ट साइड पे जो वैल्यू है उसको हम कुछ नहीं कहेंगे, उसको आखिर तक हम log of x log of x आप देख सकते हैं एज it is आपने लिखना है। आ, जो कुछ भी करना है आपने right side of the equality के ऊपर करना है। तो राइट साइड ऑफ तो right side of the equality के ऊपर अगर आप देखें तो सबसे पहले अब हम कोशिश करेंगे कि ये जो लॉग है ये हर एक नंबर के साथ हम अपनी अलग अलग लिखें, क्योंकि किसी भी लॉग वैल्यू की आप आउटपुट तब निकाल सकते हैं जब वो लॉग वैल्यू एक सिंगल नंबर होगा। यहाँ पे जो लॉग वैल्यू है ये तो एक फ्रैक्शन है जिसके न्यूमरेटर में टू नंबर्स आपस में मल्टीप्लाई है, यानी दो नंबर ऊपर है एक नंबर नीचे है, तो इस तरह आप इसकी आउटपुट नहीं निकाल सकते। तो इस मकसद के लिए आपने ये जो लॉग है ये हर एक नंबर के साथ आपने लिखना है। लेकिन अब होगा ये कि जब आप हर एक नंबर के साथ ये लॉग लगाएंगे तो इसके बीच में आपको मल्टीप्लिकेशन भी आएगा, सब्ट्रैक्शन भी आएगा, ठीक है, आ, ये फ्रैक्शन भी आ जाएंगे। तो उसका क्या करना होगा, उसको आपने रिप्लेस करना है using the laws of logarithm. Actual चीज़ में आप यहाँ पे ध्यान देंगे, बाकी तो हर नंबर के साथ आप अलग अलग लॉग लिखेंगे वो तो सिंपल चीज़ है, लेकिन जो एक्चुअल में लॉज ऑफ logarithm आपने यूज़ करने हैं वो आपने ये चीज़ देखना है कि अगर मैं यहाँ आगे जा रहा हूँ, इसके साथ मैंने लॉग लिख लिया, ठीक है, आ, अब बीच में आ रहा है ऑपरेशन, तो इसी ऑपरेशन को रिप्लेस करने का नाम है using the laws of logarithm, ठीक है। तो ऊपर अगर हम शुरू करेंगे, इसके साथ हमने अलग लॉग लिख लिया, आ, फिर मल्टीप्लिकेशन आ गया। अब लॉज ऑफ logarithm के मुताबिक जहाँ मल्टीप्लिकेशन होगी वहाँ आप एडिशन लिखेंगे, यहाँ पर हमने एडिशन लगाया, फिर ये वाला लॉग इस नंबर के साथ लिख दिया हमने। फिर नीचे आते हुए हमें बीच में आता है फ्रैक्शन बटा जिसको हम कहते हैं। अब इसका एक्चुअल में मतलब ये होता है कि ये डिवीजन है जो कि एक ऑपरेशन को रिप्रेजेंट करता है, तो ये ऑपरेशन हम लॉज ऑफ logarithm के मुताबिक रिप्लेस करेंगे बाई सब्ट्रैक्शन, ठीक है। तो यहाँ आ जाएगा माइनस और फिर नीचे वाले के साथ अपना लॉग। अब आप देख सकते हैं कि ये जो जहाँ जहाँ हमने लॉग लिखा है वहाँ लॉग वैल्यू भी एक सिंगल नंबर है, तो इसका मतलब यह है कि इस लॉग का आउटपुट हम निकाल सकते हैं, इसका भी और इसका भी। अब किसी भी नंबर की जब आप लॉग वैल्यू निकालेंगे तो आपके पास एक सिंपल फार्मूला है जिसको हम कहते हैं करेक्टरिस्टिक प्लस मेंटिसा, यानी करेक्टरिस्टिक आप इस नंबर का निकालें और मेंटिसा आप निकालें तो उन दोनों को आप ऐड करें तो आपके पास लॉग वैल्यू आ जाएगी। अब ये करेक्टरिस्टिक्स और मेंटिसा हम कैसे निकालेंगे, देखिए करेक्टरिस्टिक जो होती है ये आप जो भी आपका नंबर होता है उसी से निकालेंगे। आ, कैसे निकालना है मैं अभी आपको समझाऊंगा, लेकिन जो मेंटिसा होता है वो आपने आपका जो नंबर है उसी को यूज़ करते हुए आपने लॉग टेबल से निकालना होता है। तो सबसे पहले हम करेक्टरिस्टिक अगर देखें तो जो भी आपका नंबर होता है सबसे पहले आपने देखना है कि वो greater than or equal to one है या लेस देन वन है। तो अगर वो greater than equal to one है तो इसके टाइम पे आपने करेक्टरिस्टिक निकालना है किस तरह, मैं आपको एक फार्मूला बताऊंगा, उसी के तहत आपने ये सब कुछ करना है। फार्मूला ये है कि आपको ये याद रखना है P L D minus one. अब ये P L D minus one क्या है, हाँ, पी एल डी का मैंने मतलब निकाला हुआ है कि पॉइंट के लेफ्ट में डिजिट, पी मतलब पॉइंट, एल मतलब लेफ्ट और डी मतलब डिजिट्स। तो पॉइंट के लेफ्ट में आपने डिजिट्स को काउंट करना है और जितने भी डिजिट्स होंगे वहाँ से आपने वन को सेपरेट करना है, तो वो बन जाएगा आपका करेक्टरिस्टिक। तो इसी नंबर को अगर आप देखिए seven eight four point six की, तो इसकी करेक्टरिस्टिक क्या बनती है, पॉइंट के ये आपका हो जाएगा पॉइंट और इसके लेफ्ट में थ्री डिजिट्स है, तो थ्री माइनस वन बनेगा टू। तो इस लिहाज से इस नंबर का करेक्टरिस्टिक बनता है टू, जो कि यहाँ पर हमने लिखा प्लस करेक्टरिस्टिक प्लस मेंटिसा, मैंने आपको फॉर्मूला बताया था ना। अब ये इस नंबर का मेंटिसा है। अब ये मेंटिसा किस तरह आया है, ये हमने निकाला है लॉग टेबल से। और लॉग टेबल से हम कैसे निकालते हैं, जो भी आपका नंबर होता है उसको आप स्प्लिट आउट करो इन थ्री ग्रुप्स। पहले टू डिजिट्स का एक ग्रुप बनेगा, फिर इसके बाद जो दो डिजिट्स बनते हैं उसका अलग अलग ग्रुप बनेगा। अब अगर आप देखें तो सेवेंटी एट फोर सिक्स ये ग्रुप बनेगा। अब आपने निकालना है लॉग टेबल और सीधा लॉग टेबल में जाना है। सेवेंटी एट के सामने फोर के नीचे जो भी वैल्यू होती है उसको आपने नोट करना है और फिर सेवेंटी एट के सामने आगे जाते हुए अगर आपके पास लॉग टेबल है तो उसके राइट में एक अलग सेक्शन होता है जिसके अंदर one zero one two three से नाइन तक ऊपर डिजिट्स होते हैं और वहाँ हर एक डिजिट्स के नीचे वैल्यूज होते हैं। तो आपने वहाँ देखना है कि सिक्स के नीचे कौन सी वैल्यू है, तो वो भी आपने नोट करना है। और फिर वो फोर के नीचे और सिक्स के नीचे जो दो वैल्यूज होंगी सेवेंटी एट के आगे, उन दोनों को आपने ऐड किया तो आपके पास ये वाला नंबर बनेगा एट नाइन फोर सिक्स। और इसके चूँकि यह मेंटिसा है तो मेंटिसा पार्ट के शुरू में अपनी तरफ से आपने हमेशा पॉइंट लिखना होता है, तो ये भी हमने लिख किया। अब इसी तरह ये नेक्स्ट जो नंबर है इसकी भी यही सिचुएशन है, करेक्टरिस्टिक कैलकुलेट करना है, लेकिन अब इस टाइम जो नंबर है ये लेस देन वन है। तो इन this case जब ये नंबर लेस देन वन है तो अब आपने करेक्टरिस्टिक कैसे कैलकुलेट करना है, इसके लिए मैं फार्मूला बता रहा हूँ, आपको नोट करें। P R Z minus one greater than or equal to one के लिए जो फार्मूला था वो आपने देख लिया। ये इस टाइम आपने यूज़ करना है जब आपके लॉग में जो नंबर है वो लेस देन वन होता है, तो इस टाइम आपने ये फार्मूला यूज़ करना है P R Z minus one. अब P R Z minus one क्या है, ये सिंपल है, पी का मतलब पॉइंट, are का मतलब राइट और जेड का मतलब जीरो, यानी कि पॉइंट के राइट में जीरोस आपने गिनने हैं। तो इन this case आप देख सकते हैं ये हमारा पॉइंट है और इसके राइट में सिर्फ और सिर्फ एक जीरो है। और ये जीरोस आपने वो वाले जीरोस देखने हैं कि इसके जो लगातार जीरो होते हैं, मतलब अगर किसी कोई जीरो ऐसी है जिसके पहले कोई नॉन जीरो डिजिट आता है तो वो आपने काउंट नहीं करना है। फॉर एग्जांपल अगर यहाँ फोर के बाद या थ्री के बाद या वन के बाद जीरो आता है तो उसको हम काउंट नहीं करेंगे, हम उन जीरोस को काउंट करेंगे जो पॉइंट के फौरन बाद है, ठीक है। तो according to P R Z plus one formula यहाँ पे पॉइंट के राइट में वन जीरो है और according to formula one P R Z plus one यानी वन प्लस वन बनेगा टू। तो इसी के बाद आपने एक नेगेटिव साइन भी आपने लगाना है, तो यूँ बनेगा आपका माइनस टू करेक्टरिस्टिक इस नंबर का। और बाकी मेंटिस वाला जो पार्ट यहाँ पे हमने लिखा है point six three four five, ये आपने लॉग टेबल से निकालना है। और इसी नंबर को अगर आप देखें तो ये नंबर आपने विदाउट डेसिमल कंसीडर करना है, ठीक है। जो भी नंबर होता है आपका एक्चुअल में आपने उसको विदाउट डेसिमल कंसीडर करना होता है। तो यहाँ पर अगर हम इसको विदाउट डेसिमल कंसीडर करते हैं तो सिर्फ रह जाएगा फोर थ्री वन, क्योंकि पॉइंट किसी भी नंबर के शुरू में जीरो जो होते हैं उसकी कोई वैल्यू नहीं होती। तो एक्चुअल डिजिट्स हमारे पास बनेंगे फोर थ्री वन रह जाएंगे। आप इसकी वही ग्रुपिंग करो, पहले टू डिजिट्स का अलग ग्रुप बनेगा, फिर जितने भी डिजिट्स रहते हैं ख्वाह एक है या दो है और उसका एक एक ग्रुप बनेगा। यहाँ फोर थ्री वन फिर वन और फोर डिजिट है नहीं तो नहीं है, फिर इसको आप छोड़ दें।
तो अब आपने फोर्टी थ्री के आगे वन के नीचे देखना है कि कोई वैल्यू है, तो वो ज़ाहिर है six three four five value है। आप टेबल टेबल में जाके चेक कर सकते हैं और हमेशा की तरह उसके शुरू में आपने पॉइंट अपनी तरफ से लिखना है, माइनस अपनी जगह, और इसी नंबर की भी ये जो Log Values है इसका करेक्टरिस्टिक है one, according to the formula P left minus one, point के लेफ्ट में टू डिजिट्स है तो two minus one is one, plus अट्ठाईस के सामने टू के नीचे आपने नोट किया, फिर इसके बाद अट्ठाईस के सामने थ्री के नीचे, इन the log table दोनों वैल्यूज ऐड करें तो आपके पास फोर फाइव जीरो सेवन रह जाएगा और अपनी तरफ से उसके बिगिनिंग में आपने पॉइंट भी डाल दिया। अब इनको सिंप्लीफाई करना है बस। तो यहाँ पे आप देखें थ्री वैल्यूज़ है और दो ऐड हो रहे हैं, वन सब्ट्रैक्ट हो रही है, तो हम पहले इन दोनों को ऐड करेंगे। ऐड कैसे करना है ये भी आप नोट करें। करेक्टरिस्टिक्स की जो वैल्यूज़ है उसको आपस में ऐड किया जाएगा और जो मैंटिस वैल्यूज़ है उसको आपस में ऐड किया जाएगा। तो ये सब करने के लिए हम सबसे पहले इनको आपस में एक जगह लिखते हैं। तो ये दो करेक्टरिस्टिक टू प्लस और एक माइनस टू वाला करेक्टरिस्टिक, ये दोनों अपनी जगह, और इसके मैंटिसेस के जो दो वैल्यूज़ हैं ये आपस में एक जगह लिखे गए हैं और लास्ट वैल्यू बेसिक ही वैसे। अब टू प्लस माइनस एक्चुअल में ये तो प्लस माइनस हो जाएंगे माइनस टू टू माइनस two बनेगा जीरो, और इन दोनों को ऐड करने से one point five two nine one आ जाएगा। अब ये one point five two nine one जो है ये एक्चुअल में हमारे पास इसी तरह की कोई वैल्यू है जैसे हम करेक्टरिस्टिक प्लस मेंटिसा लिखते हैं या कोई भी एक सिंपल नंबर आप इसको कंसीडर करें। अब इसको हम स्प्लिट आउट करना चाहते हैं, तो अगर कोई भी डेसिमल नंबर आप स्प्लिट आउट करना चाहते हैं इन टू डिफरेंट पार्ट्स, तो आप सिंपल बिफोर the decimal जो भी वैल्यूज़ है उसको अलग लिखें और डेसिमल और इसके बाद जो भी वैल्यू है उसके अलग लिखें और इसके बीच में आप एडिशन पॉइंट को जो है ऐड करें। तो one plus point five two nine one, इन दोनों को अगर आप ऐड करेंगे तो दोबारा वही चीज़ आएगा, ठीक है। लेकिन हम ऐसा क्यों करते हैं, हाँ ये आपको आगे समझ में आ जाएगा। तो इसको हमने स्प्लिट आउट किया, one plus zero point five two nine one, ये माइनस अपनी जगह, सॉरी ये इसी ब्रैकेट के अंदर मल्टीप्लाई हो गया तो ये माइनस वन बन गया और ये माइनस प्लस माइनस और ये is it is हमने नीचे लिख दिया। अब यहाँ से वन वन अपनी आपस में और डेसिमल पार्ट्स आपस में ऐड या सब्ट्रैक्ट किया जा रहे हैं, तो ये वाला वन और ये वाला माइनस वन कैंसिल आउट करेंगे, यानी वन माइनस वन बन जाएगा और ये डेसिमल और ये वाला जो डेसिमल है इन दोनों को एक जगह लिख दिया गया है। अब ये वन माइनस वन जीरो और यहाँ से ये जब माइनस होगा तो point zero seven eight four बन जाएगा और फाइनली हमारे पास ये वाली वैल्यू आ जाएगी। लेकिन ये हमारा आंसर नहीं है। हमने यहाँ आप देख सकते हैं कि इस वैल्यू को x के बराबर लिया था, तो हमें x की वैल्यू चाहिए। तो x की वैल्यू निकालने के लिए हमें यहाँ से लॉग हटाना पड़ेगा, तो उसके लिए हम anti log मल्टीप्लाई करेंगे टू बोथ साइड्स। जैसे ही हम ये करेंगे तो ये वाला लॉग और anti log कैंसिल हो जाएंगे और यहाँ पर x रह जाएगा, बाकी इस साइड पे anti log of zero point zero seven eight four आ जाएगा। अब ये anti log कैसे निकाला जाता है थोड़ा इसको भी आप समझिए। नॉर्मल लॉग तो यहाँ पे आपने देख लिया कि किसी भी नंबर की कैसे निकाली जाती है, लेकिन anti log आप इस पर आप ये भी समझ लीजिए। anti log के लिए भी सबसे पहले आपको करेक्टरिस्टिक ऑफ the number निकालना है और करेक्टरिस्टिक इन anti log हम कैसे निकालते हैं, आ, इसके लिए अगर आप आप ये नंबर को देखें तो दो पॉसिबिलिटीज़ हो सकते हैं, greater than equal to one या लेस देन वन।
अब यहाँ पे अगर आप देखें तो ये लेस देन वन है, तो लेस देन वन जब होगा तो anti-log में करेक्टरिस्टिक आप कैसे फाइंड आउट करेंगे। anti-log में करेक्टरिस्टिक हम यूँ कंसीडर करते हैं कि हम सिर्फ पी और जेड देखेंगे, प्लस माइनस वन हम इसमें कुछ भी नहीं करते। तो पी आर जेड अगर आप देखें तो वो तो पॉइंट के राइट में जीरो वन है, तो इसका करेक्टरिस्टिक बन गया वन। अब मैंटिसा anti-log में कैसे निकाला जाता है, उसके लिए आपने पॉइंट और इसके बाद जो भी पोर्शन होता है आपके नंबर का डेसिमल और इसके फ़ौरन बाद जो भी पोर्शन है आ, उसको आपने कंसिडर करते हुए ग्रुप करना है। तो डेसिमल के बाद जो पोर्शन है उसके अगर हम ग्रुपिंग करेंगे तो ज़ीरो सेवन टू डिजिट्स के ग्रुप बनेगा और बाकी जितने भी डिजिट्स होते हैं उसका वन वन ग्रुप बनेगा। तो ज़ीरो सात के आगे आठ के नीचे और ज़ीरो सात के आगे फोर के नीचे, ये आपने देखना है anti-log वाले section of the log table में। तो अब आपने लॉग टेबल ओपन करना है, anti-log में जाना है और वहाँ आपने ज़ीरो सेवन के आगे देखना है कि एट के नीचे क्या आ रहा है। तो मैं आपको बताता चलूँ कि ज़ीरो सेवन के आगे एट के नीचे ग्यारह सत्तानवे आएगा और इसी के साथ हमारे पास जो है ज़ीरो सेवन के आगे फोर के नीचे आएगा आपको वन। तो उन दोनों को आपने ऐड किया तो टोटल वैल्यू आपकी आ जाएगी ग्यारह अट्ठानवे, ठीक है। अब ये ग्यारह अट्ठानवे जो वैल्यू है ये तो आपकी आ गई मेंटिसा, तो इसके आगे आपने यहाँ पॉइंट भी प्लेस किया। लेकिन अब मसला ये है कि करेक्टरिस्टिक का क्या करना है। पहले लाग में हम करेक्टरिस्टिक को ऐड करते थे with the mantissa part of the logarithm जो भी हमारे पास यहाँ आता था, लेकिन anti-log में आप ऐसा नहीं करेंगे। anti-log में जो भी मेंटिसा आपका निकल आता है उसके शुरू में आपके पास हमेशा एक तो पॉइंट होता है और इसी पॉइंट को आपने लेफ्ट और राइट को शिफ्ट करना है on the basis of characteristics. तो अगर इसकी करेक्टरिस्टिक वन है यानी पी आर जेड के मुताबिक पॉइंट के राइट में सिर्फ वन जीरो है, तो हम इसी आ, वो प्लस वन है या माइनस वन है ये भी देखना है। तो अगर वो प्लस वन बनता है तो हम क्या करेंगे, हम करेंगे यूँ कि ये डेसिमल पॉइंट जो है इसको वन डिजिट शिफ्ट करेंगे टू the right side. तो जब ये शिफ्ट हो जाएगा यहाँ से यहाँ पर तो ये बन जाएगा one point one nine eight, ठीक है। तो वो हमारा आंसर है। यहाँ पे थोड़ा हमने गलत लिखा है, one point one one nine eight हमने लिखा है तो ये गलत है। हमने लिखना है सिर्फ और सिर्फ वन पॉइंट, क्योंकि ये हमारा मेंटिसा पार्ट है और यहाँ पर डेसिमल पॉइंट होता है, तो हमने सिर्फ वन डिजिट के टू the right वो डेसिमल शिफ्ट करना है, ठीक है। तो ये बनेगा one point one nine eight of this question answer, ठीक है। आगे जाते हैं और एक नेक्स्ट पोर्शन को भी देखते हैं ताकि आपको हाँ ये क्वेश्चन जो है इसमें क्लियरिटी हो। तो नेक्स्ट पोर्शन में आपको ये वाली वैल्यू दी गई है, ठीक है, और इसको भी आपने सिंप्लीफाई करना है एज it is, जैसे कि आपने क्वेश्चन वन में किया।
तो ये पार्ट नंबर फाइव है क्वेश्चन नंबर वन का, और इसमें भी हमेशा की तरह मैंने क्या किया है, आ, इसको सबसे पहले let in this value is equal to x लिखा है और फिर taking log on both side, दोनों साइड्स के ऊपर हमने लॉग लिख लिया और फिर हर एक वैल्यू के साथ लॉग लिखने की हमने कोशिश की है। ऊपर वाले की जो दो वैल्यूज़ हैं उसके साथ हमने लॉग लिखा है, नीचे वाले के साथ भी हमने लॉग लिखा है। यहाँ बीच में हमारे पास मल्टीप्लिकेशन था एक्चुअल में, तो वो हमने रिप्लेस किया है by plus according to the rules of logarithm, और ये जो फ्रैक्शन है उसको हमने रिप्लेस किया है बाय माइनस। अब यहाँ पे आप देख सकते हैं कि यहाँ पे लॉग वैल्यू के ऊपर एक्सपोनेंट है, यहाँ लॉग वैल्यू के ऊपर भी ये जो जज़र है इसकी एक्चुअल वैल्यू तो वन ओवर टू एक्सपोनेंट होता है, तो वो हमने इसमें कन्वर्ट किया है माइनस लॉग, फिर नीचे इसका फोर्थ रूट है तो फोर्थ रूट की वैल्यू वन ओवर फोर के बराबर होती है, तो ये एक्चुअल में हमारा एक वन ओवर फोर एक्सपोनेंट बन गया। अब अगर किसी भी लॉग वैल्यू के ऊपर आपके पास एक्सपोनेंट होता है तो according to the rules of logarithm आप उसी एक्सपोनेंट को उसी लॉग के बाहर मल्टीप्लाई कर सकते हैं। तो यही हम कर रहे हैं according to the rules of logarithm। इस थ्री को हम इसी लॉग के साथ मल्टीप्लाई कर रहे हैं, ये वन ओवर टू इस लॉग के साथ मल्टीप्लाई हो रहा है और ये वन ओवर फोर मल्टीप्लाई हो रहा है उसी लॉग के साथ, तो ये हमने वन रूल यूज़ किया। अब नेक्स्ट रूल में स्टेप में हम क्या करेंगे, इसमें इन तमाम नंबर्स की हम लॉग वैल्यू निकाल रहे हैं और लॉग वैल्यू हम कैसे निकालेंगे, पहले पार्ट में आपने देख लिया कि करेक्टरिस्टिक प्लस मेंटिसा यूज़ करते हुए इस नंबर की करेक्टरिस्टिक बनती है one P L D minus one के फॉर्मूले के तहत, क्योंकि पॉइंट के लेफ्ट में टू डिजिट्स है, so two minus one is one is characteristic, इसका मेंटिसा एट नाइन फोर फोर। इसी तरह इसी नंबर की लॉग वैल्यू है, करेक्टरिस्टिक इसका टू है, मेंटिसा पंद्रह तैंतीस, minus one over four into the log of this number, इसकी जो लॉग वैल्यू है करेक्टरिस्टिक इसका बनता है माइनस वन और मेंटिसा है point one nine three seven. अब आते हैं इसको थोड़ा सिंप्लीफाई करते हैं, जो बाहर वैल्यूज हमने मल्टीप्लाई किए हुए हैं उसको हम एक्चुअल में मल्टीप्लाई करते हैं और ये ब्रैकेट्स ख़त्म करना चाहते हैं। तो सबसे पहले one plus point nine eight nine four four अगर आप करेंगे तो one point eight nine four four हो जाएगा। इसी तरह इसमें आ, ये टू के साथ अगर आप ये डेसिमल पोर्शन में ऐड करेंगे तो आप सिर्फ प्लस को हटा दें, फिर ये ऐड कंसीडर किए जाएंगे, यानी two point one five three three हो जाएगा। और इसी तरह माइनस वन प्लस के साथ ये करने के लिए तो ये प्लस हटा दें तो one minus one sorry minus one point one nine three seven आ जाएगा। तो ये अब यहाँ पर ये थ्री इसमें मल्टीप्लाई करके ये बन जाएगा और वन ओवर टू इसमें मल्टीप्लाई का मतलब ये है कि इसको आप टू के ऊपर डिवाइड करें तो ये आ जाएगा। और इसी तरह वन ओवर फोर इसमें मल्टीप्लाई का मतलब ये है कि आप इसको फोर के ऊपर डिवाइड करें तो यहाँ पर ये आ, ये आ जाएगा। इन दोनों को ऐड करके six point seven five nine eight और ये एक स्टेप हमने थोड़ा आगे किया हुआ है। यहाँ पे एक्चुअल में हमने माइनस वन नहीं किया था डायरेक्ट, तो उसको हमने यहाँ पे लिखा और अब यहाँ से इस वैल्यू से वन को माइनस करके ये बनता है। फिर इसमें वन और फोर मल्टीप्लाई करके का मतलब ये है कि इस वैल्यू को आप फोर के ऊपर डिवाइड कर रहे हैं तो ये two point point two zero one five और ये माइनस और माइनस आपस में मल्टीप्लाई होकर प्लस बन चुका है। अब नेक्स्ट स्टेप में ये दोनों ऐड करके आखिरी रिजल्ट हमारे पास बनता है six point nine six one three.
ये एक सिंगल वैल्यू आ चुकी है, लेकिन अब ये हमारा आंसर नहीं है क्योंकि हमें x की वैल्यू चाहिए, क्योंकि x बराबर था एक्चुअल में हमारी क्वेश्चन का। तो यहाँ पे जो वैल्यू है ये x के बराबर नहीं है, ये log of x के बराबर है। तो x से ये log हमने हटाना है। तो पहले क्वेश्चन की तरह log को ख़त्म करने के लिए हम anti-log लेंगे, लेकिन बोथ साइड्स के ऊपर। तो यहाँ से जो log है और anti-log है ये आपस में कैंसिल आउट करेंगे, x रह जाएगा और इधर आ जाएगा anti log. A dot log का मतलब है anti log of this number six point nine six one three. अब इस नंबर की anti-log आप कैसे मालूम करेंगे? पहले आपने जो anti-log मालूम किया था वो एक ऐसे नंबर का आपने मालूम किया था जो कि लेस देन वन था, लेकिन अगर आपके पास कोई number greater than equal to one है तो उसकी anti-log आप कैसे निकालेंगे ये अभी आप देखेंगे। इस टाइम आप करेक्टरिस्टिक निकालेंगे कैसे निकालेंगे और इसका मेंटिसा कैसे निकालेंगे। फिर मेंटिसा तो इसका वैसे निकालेंगे जिस तरह हमने उस पहले वाले नंबर का निकाला था। आ, मतलब ये है कि इसमें कोई फ़र्क नहीं है। करेक्टरिस्टिक इसकी थोड़ा डिफरेंट होती है और करेक्टरिस्टिक में आपने ये देखना है कि पी एल डी आपने सिर्फ देखना है, लेकिन यहाँ भी जो पी एल डी आप देखेंगे उसके साथ आप प्लस वन करेंगे, P L D plus one. और यहाँ जो पी एल डी है इसका हर किसी मतलब नहीं होगा कि पॉइंट के लेफ्ट में डिजिट्स, ये ऐसा नहीं करना है आपने, बल्कि जो एक्चुअल डिजिट होती है वो आपने लेनी है। यानी जैसे कि अगर आप देखें पॉइंट के लेफ्ट में डिजिट्स वन है लेकिन एक्चुअल डिजिट क्या है वो सिक्स है, तो आपने ये कंसिडर करना है सिक्स को, ठीक है। तो यहाँ पर हमारे पास करेक्टरिस्टिक बनेगा पी एल डी में जो डिजिट्स लेने हैं वो आपने एक्चुअल लेना है, तो ये सिक्स और इसके साथ आपने वन ऐड करना है, तो सिक्स प्लस वन कितना बनेगा सेवन, ठीक है। तो हम कहते हैं कि इस नंबर की जो करेक्टरिस्टिक है वो सेवन है और ये आपने नोट करना है अपने साथ किसी भी रफ साइड पे। अब आते हैं इसी नंबर की मेंटिसा को हम कैसे निकालेंगे। मेंटिसा के लिए आपने पॉइंट के बाद वाले डिजिट्स को ग्रुप आउट करना है। पॉइंट के बाद में फोर डिजिट्स है तो फर्स्ट टू डिजिट्स को एक ग्रुप बनेगा और जो लास्ट टू डिजिट्स है उसका अलग अलग ग्रुप बनेगा, यानी नाइन्टी सिक्स के सामने वन के नीचे। लेकिन ये आपने देखना है in the log table, log table में भी आपने anti-log वाले सेक्शन में देखना है। तो anti-log के सेक्शन में जाके आपने पॉइंट नाइन सिक्स के सामने देखना है वन के नीचे कि क्या आ रहा है। फिर पॉइंट नाइन सिक्स के आगे वन के नीचे जो भी होगा वो आप नोट करें। फिर इसी लाइन में आगे जाते हुए ये जो दूसरा सेक्शन होता है वहाँ आपने देखना है पॉइंट नाइन सिक्स के आगे थ्री के नीचे क्या है, वो वैल्यू भी आपने नोट करना है, दोनों को आपने ऐड करना है। अब इसकी जो वैल्यू आ जाएगी वो मैं आपको बता दूँ नाइन वन फोर सेवन आ जाएगी। अगर आप इन दोनों को एग्जैक्टली देखेंगे इशारिया छियानवे के सामने पहले वन के नीचे और दूसरे सेक्शन में थ्री के नीचे जो वैल्यूज है उन दोनों को ऐड करने के बाद आपके पास आएगा नाइन वन फोर सेवन और ये आपका हो जाएगा मेंटिसा। अब चूंकि ये मेंटिसा पार्ट है तो इसके शुरू में आपने डेसिमल लिखना है, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं मैंने इसके आगे डेसिमल भी लगाया हुआ है। अब आते हैं करेक्टरिस्टिक्स का क्या करना है। तो जैसे मैंने आपको बताया कि इसकी करेक्टरिस्टिक कितनी है सेवन।
प्लस सेवन है या माइनस सेवन है? प्लस सेवन। तो प्लस सेवन है तो इसका मतलब ये है कि ये जो डिजिट है या ये जो डेसिमल है ये सेवन डिजिट्स हमने आगे शिफ्ट करना है टू the right side. अगर ये माइनस सेवन होता तो टू the left side. अब अगर देखा जाए तो ऑलरेडी इस डेसिमल के राइट साइड में फोर डिजिट्स हमारे पास एग्जिस्ट करते हैं और हमें इसको मूव करना है सेवन डिजिट्स, तो थ्री डिजिट्स की कमी है तो वो हम पूरा करेंगे जीरोस को यूज़ करके। तो यहाँ पर one nine one four seven और थ्री ज़ीरो हमने लगाए, फिर उसके बाद हमने ये वाला पॉइंट लिखा है। अब इसी पॉइंट के आखिर में आप ज़ीरो लिखे ना लिखे ये आपकी मर्ज़ी है। तो जो एक्चुअल आंसर बनता है वो nine one four seven triple zero बनता है, ठीक है। लेकिन अगर ये करेक्टरिस्टिक माइनस सेवन होता तो कब तब क्या होता, तब यहाँ से इधर हमने सेवन ज़ीरो लगाने थे और उसी के बाद हमने ये डेसिमल प्लेस करना था। तो I hope कि आज की इस लेक्चर में आपने देखा होगा कि इन नंबर्स को हमने कैसे सिंप्लीफाई किया using the rules of logarithm. थोड़ा लेंथी ज़रूर है आज का लेक्चर क्योंकि क्वेश्चंस लेंथी है, प्रोसेस लेंथी है और हमने हत्तुल इम्कान कोशिश भी की है कि आपको कम से कम टाइम में ये चीज़ें समझा दें, इसलिए हमने पहले से हल किया था इन चीज़ों को, लेकिन फिर भी डिटेल एक्सप्लेनेशन दी है हमने। आ, इसके बावजूद अगर आपको किसी भी किस्म की आ, इसमें कन्फ्यूजन है तो आप हमें कमेंट सेक्शन में पूछिए, हम आपको भरपूर फीडबैक देंगे इंशाल्लाह। नेक्स्ट लेक्चर में हम इन चीज़ों को मज़ीद डिस्कस करेंगे और question number two of this last exercise इसके भी कुछ पार्ट्स हल करेंगे। तब तक के लिए मैं आपसे इजाज़त चाहूँगा। अल्लाह हाफ़िज़।